नमस्कार CSK News में आपका स्वागत से दोसा जुगे हैं तेरा अप्रिल बड़ी खबर निकल के आ रही है आपको बता दे भारत ने लदाक में दागी एंटी टेंग गाइडेड मिसाइल हैलीना का सफल परिक्षण सफलता पूर्बक टार्गिट को तवाह कर दिया है जानेंगे आखिर लदाक में चाइना को कैसे करारा जटका लगा है आखिर क्या है इंटी टेंग गाइडेड मिसाइल और कैसे दुस्मन की रडार से मिनिटों में चेंज हो सकता है और यानि मिसाइल दागने के बाद भी कैसे अपना रूट डावर्ट करता है इसकी खासियत हम आपको बताएंगे दूसरी बड़ी अपडेट निव यार्क यानि अमेरिका में भी सड़ हुआ हमला बड़ी खबर निकल के आ रही है भारत के विदेश मंतरी और रक्षा मंतरी रैल नासिंग है वही और वहाँ पर हुआ भी सड़ हमला ये बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है पंदरा से जादा लोगों की मौत आतंग की खुद भी अपने आपको कर लिया है ब्लास्ट ये है अमेरिका में आतंग वनी भारत आतंग वायत का मुद्द उठा रहा है और वुशली अमेरिका में हो गया भी सड़ आतंग की हमला तीसरी बड़ी अपडेट चीन सीमा पर हरकत करता है अमेरिका तो दिया जाए चीन करता है सीमा पर हरकत तो अमेरिका ने कहा करारा जवाब मिलेगा भालत और अमेरिका संग बड़ी डील हुई है चीन के खिलाफ हो हम आपको बताएंगे चौथी बड़ी अपडेट, रूस ने कर ली, रासाइनी हमले की तैयारी, जेलस की ने दीचेताउनी, जहर छिड़काव की तैयारी कर रहे हैं पूतिन ने, जियां वो हम आपको बताएंगे इस बीच, बिग ब्रेकिंग, पीएम मोदी ने, बधाई, पसहबास सरीफ ने दिया जवाब, कस्मीर का जिकर करते बोले, भारत संग अच्छे, रिष्टे चाहता है, पाकिस्तान, आखिर क्या है माइने, वो भी हम आपको बताएंगे इस बीच, बिग ब्रेकिंग निउस निखल गया रही है, एक और आपको बता दें, जहां वायू सेना परमुक ने कहा है काने वाला समय, हाइब्रीड युद्ध होगा, भारत को पता नहीं चलेगा कि किस ने हमला कर दिया है, हम इस तरीके की टेकनोलोजी को भी डिबलप कर रहे हैं, तो यह की करके बताएंगे, जहां इजराल की जासूस ने लगा चाइना भेजे संदिक्द गिफ्ट और सुरक्षा एजनसी हमिलेट वो हम आपको बताएंगे, भारत ने फिर्स की स्रिलंका की मदद, एक 11,000 में ट्रिक्टन चावल का तुफा दिया, कोई नहीं मर भूख से ये भारत को धन्यवाद किया है स्रिलंका ने, वो हम आपको बताएंगे, सब कुछ खबर जानेंगे, नए नवेले प्रधान मंतरी बने साहवाद सरीब के लिए, इमरान ने छोड़ दिया मुस्किलों का पिटारा, वो हम आपको बताएंगे, इस बीच बड़ी ख चैव को सब्सक्राइब करना, ना भूले इस देश की इंडियन आदमी के लिए जहलने किना मत भूलेगा, दोस्तों दसल पहली, बड़ी अप्डेड निखल क्या रिया, भारत ने लदाक में किया, इंटी टेंग गाइडिन मिसाइल हैलेना का सफाल परिक्षण किया है, इस इस मिसाइल का परिक्षण, एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर दरा उचाई, लदाक के उचाई वाले छेतर में किया जाएगा, जो पूरी तरीके से कामियाब है, रक्षण संधान और विकात संक्षण डियाडियों के अदीकारियों ने इसको परिक्षण के दारान, परिक्षण मंत्राले ने सोमवार को बताया है, कि भारत ने आज उच उचाई पर एडवांस लाइट हेलिकॉप्टर से सोदेस मिननमित एंटी टैंग गाइडेट मिसाइल हेलना का सफलता पूर्वप परिक्षण किया है, जिनमें हेलिकॉप्टर के साथ हाथियार का एक ए यह मिसाइल, दूसरा मिसाइल लांच होने के बाद भी इसके टार्गेट को बदला जा सकता है, यानि सपोस्थ चाईना पर किसी टार्गेट को हमला करना है और वो लक्ष जो है वहाँ से हट गया है, तो ततकाल ततकाल उस लक्ष को जो है उस टार्गेट को चेंज भी किया दरसल बड़ी ख़बर निकल कहा रही एक तरफ जहां भारती विदेश मंतरी S.J. संकर रक्षा मंतरी राजनासिंह का अमेरिका का दौरा है, आतंगवाद का मुद्दा वाइडन के सामने उठा रहे हैं, तो दूसरी तरफ अमेरिका में भीषड हमला हुआ है, अमेरिका में New York के मैट्रो इस्टेशन पर अधा दुन फारिंग की गई फॉक्स निव्स की मुथाविक इसमें आतंकी हमले में से लग तक 13 लोगों की मौत हो गई जब कि कई घाल बताय जा रहे हैं मरने वालों के संख्या बढ़ सकती है इस धमाके के बाद नुव्यार्क में हाई इलर्ट जारी कर दिया गया बताय जा रहा है कि मेट्रो इस्टेशन पर वेस्पोर्ट टग भी मिले हैं सभी स्टेशन और सब्वे पर पुलिस की तराती कर दी गई वाई नुव्यार्क से एक संदिग्द को हिरासत में लेने के भी खबर है बताय जा रहा है कि वुल्किन मेट्रो इस्टेशन पर ये आतेंग की हमला हुआ है बुकलिन में 36 स्ट्रीट मेट्रो इस्टेशन पर अधा दून फाइरिंग की गई है वह नुव्यार्क में कई जिगे घातक बम मिलने की भी खबर है और इस हमले के बाद अमेर्की सुरक्षा एजेंसी एक्सन में आ गई है नुव्यार्क पिलिस और FBI जांच में जुट गई है तो ये बेहत बड़ी खबर निकल के आ रही है आपको बता दें ये लगभग लगभग बात करें तो 15 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चकी है और यहां पर सुयम जिस आतंकी ने उड़ाया था वो सुयम भी मारा जा चुका है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि बरतमान में अमेरिक भारती विदेश मंतरी अमेरिका में ही है अलाकि वो कुछ दूरी पी है लेकिन जहां यह हमला हुआ है हम सलते हैं को अपडेट लेते हैं बिग ब्रेकी निकल के आ रही है रश्या ने कर ली रासाइनिक हमले की तयारी यूक्रेन के तमाम सहरों पर छिड़कने वाला है जहरीला जहर हेलिकॉप्टर से जहर शड़कने की तयारी कर ली है बड़ी खबर निकल के आ रही है राश्या ने कमले जलस्की ने दी चेताउनी कुछ नहीं किया तो हो जाएगा अनर्थ अगर कुछ हुआ तो दरसल रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध पयाप राश्यानी खथियारों के इस्तेमाल का खत्रा मडराने लगा है यूक्रेनी राश्पती बलादमेर जलस्की ने सोमवार को आगा किया है कि रूस यूक्रियन के खिलाब रासाइनिक हतियारों का इस्तेमाल कर सकता है मंगलवार को उन्होंने मीडिया से बाच्चीत करते हुए कहा है कि कड़े प्रतिबंद लगाने का आवान किया कि मैं दुनिया भर के नेताओं को याद दिलाना चाहता हूँ कि रूस द्वारा रासाइनिक हतियारों के संभावित इस्तेमाल पर पहले ही चर्चा हो चुकी है उसमें इसका मतलब था कि रूसी आकरामटा पर अधिक कठोर और तेज प्रतिक्रिया करना बहर जरूरी है और यही कराण है कि इस पर एक तरीके से चेताओनी दी है हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं बड़ी खबर निकल के आ रही है पाकिस्तान के नए पीम सहवास सरीप की एक दम बोली बदल गई जब पीम मोदी ने जम्मो कस्मीर को लेकर करारा जवाब दे दिया और आतंगबाद के मुद्दे पर उन्हें ने दो टुक कह दी जिसके बाद से पाकिस्तान के प्रधान मंतरी सहवास सरीफ मोदी जी से कहने लगे कि बधाई के लिए प्रधान मंतरी नरिंदर मोदी जी धन्यवाद पाकिस्तान भारत के साथ सांतिपूर और सहयोगी दिस्ते चाहता है जमो कस्मीर साहित अनल लंबित बिवादों का सांतिपूर समाधान भी जरूरी है आतंगवाद से लड़ाई में पाकिस्तान की कुर्बानी का सब को पता है आईए सांति की सुरक्षा करें और अपने लोगों की सामाजिक और आर्थिक विकास पर ध्यान दें यानि आतंगवाद के लड़ाई के लिए पाकिस्तान की प्रधान मंतरी का कहना है कि हमने भी कुर्बानिया दी लेकिन जमो कस्मीर की कुर्बानी को सायद वो भूल गये हैं हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तों आपको बता दे जहां इसराइल में इसराइल में भेजे चीन ने अपने जासूस संदिक्ध गिफ्ट भी भेजे हैं दरसल चीन ने इसराइली मंतरी को दिये गिफ्ट में बगिंग डिवाइस छिपाया था इसलेकर इसराइल ने जाँच शुरू कर दी है दरसल हैरेज की एक रिपोर्ट बताती है कि इसराइल शिन बेट सुरक्षा सेवा इस बात की जाँच कर रही है कि क्या चाइना ने संदिक्ध सामागरी पाय जाने वाले गिफ्ट की नियमेत जाँच के बाद एक इसराइली मंत्री को उपहार में दिये गए थर्मल कप में निगरानी उपकरण चुपाया था कप का चीनी दूतावास से साइंस टेकनोलजी और स्पेस मंत्री पोरित परकश इकोन को भेजा गया था स्टुरक्षा एजन्सियों ने कहा है कि घटना की जाँच की जा रही है संस्कृती और खेर मंत्राले ने बताया है कि चीनी दूतावास से एक संदेश मिला है जिसमें कहा गया है कि वो एक कप मंगलवार को आने की उम्मीद है तो ये एक बड़ी ख़बर में चलते हैं को और अपडेट लेते हैं दोस्तों बिक ब्रेकिंग निकल कहा रहे है जहां पर चाइना के खिलाफ अमेरिका ने किया बड़ा एलान बुले भारत के साथ की बड़ी डील कहा चाइना को LAC यल दाक समें भारती सीमा पर अगर कुछी भी तरीके से हरकती तो करारा जो अब देगा अमेरिका भी अमेरिका रक्षा मंतरी लाइड आस्टिन ने रक्षा मंतरी राजना सिंग से 2 प्लस 2 वारता के बीच कहा है अगर इस इलाके में चाइना किसी प्रकार की उग्र रड़े नीती अपनाता है तो अमेरिका भारत के साथ खड़ा होगा और ना केवल खड़ा होगा बलकि चाइना को करारा जवाब भी देगा रूस के खिलाब भारत के तटस्त रवये के बाद अमेरिकी रक्षा मंतरी का ये बायान सामने आया है इससे पहले अमेरिकी राशपती जो बाइडन और पर्थान मंतरी नेरेंदर मोदी के बीच वर्चुली बैठक में रूस यूगरेन युध का मुद्धा भी उठा था अमेरिका भारत पर रूस के साथ ब्यापारिक समंदों को कम करने की बात कर रहा है नेरेंदर मोदी जो बाइडन की बैठक के बाद वाइड हाउस की ओर से कहा गया है कि भारत और अमेरिका मिलकर काम करेंगे ये एक बड़ी खबर निकल के आ रही है जहां पर रूस खास करके चाइना के खिलाब भारत और अमेरिगा के बीच ये बड़ी डील चाइना की मुस्किले खड़ी करने वाला है हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं वायुसेना प्रमुख ने कहा आने वाले समय में हाइब्रीड होगा युद्ध भारत को पता भी नहीं चल पाएगा कि कौन कर रहा है हमला भारत भी कर रहा है इसी टेकनोलजी पर काम भारत वायुसेना प्रमुख वीवेक राम चौधर अने भाविस में खुद युद्ध की प्राकृतिक हाइब्रीड होने की संभावना जताई रही है अने मंगलबारु कहा है का आने वाले समय में जंग की प्राकृतिक हाइब्रीड होने के आसार है उनने कहा है कि इनमें ART Group से प्रत्वन सूचना में औरोध, कम्प्यूटर और हाइपरसोनिक मिसाइल जैसे चीजों का इस्तेमाल किया जाएगा All India Management Association की वोड़ से आजित एक प्रोग्राम की स्पीच में Air Chief Marsal ने कहा कि साइबर और इन्फॉमेशन युद्ध छेत को आकार देने के आधुनिक उपकरण बन गए है उन निकाहिक सूचना के छेतर में अच्छी तरीके से गढ़ा गया विमार्स दुस्मनों को प्रभावित करेगा और इसके विनासकारी प्रभाव भी हो सकते हैं चोधर निकाहिक लोगों दूसरे से आपस में बहुत ज़्यादा जुड़ गये हैं ऐसे में हमारे नेटवर्क पर साइबर हमला कमान और नियंतर सनशनाओं को नुकसान पहुंचा सकता है हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तो भारत ने फिर से की सिलंका की मदद बड़ी खबर भूखे पेट नहीं सोएगा शिलंका ने साल पर दिया 11,000 में ट्रिक्टन चावल का तोफा दरसल दोस्तों दसकों से अपने सबसे बुरे आर्थिक संकट से जुज रहे शिलंका की भारत ने एक बार फिर से मदद की है ऐसे हालातों में एक बार फिर से भारत ने अपनी परोस प्रथम नीती को प्रात्मिक्ता देते हुए सिलंका को सहायता देने का फैसला कर लिया है दरसल आपको बता दें कि बड़ी खबर निकल के आई जहां सिलंका में 9 साल के जस्ट में पहले भारत ने 11,000 में ट्रिक्टन चावल मंगलवार को कोलंबो भेजा सिलंका में भारती दूतावास के मताबिक चैन ग्लोरी जहाज पर चावल कोलंबो पहुँचे सिलंका में नया साल आम तोर पर 13 अपरेल या 14 अपरेल को मनाया जाता है और परमपरागत रूप से अमावस्या को देखते ही इसकी सुरुवात होती है दूतावास ने कहा है कि पिछले एक हपते में भारत ने सिलंका को अपने बहु आयामी समर्थन के तैत 16,000 में ट्रिक टन से अधिक चावल की आपूर्ती की और उनने कहा है कि ये आपूर्ती भारत और दूप रास्टों के बीच विसेस बंधन को दरसाती है तो ये एक बड़ी ख़बर निकल के आई है हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं आपको बता दे विग ब्रेकिंग नियूज निकल के आ रहे है जहां पर परमाणो मिसाइल की अंडरगाउंड लांच फैसिलिटी तैयार कर रहा चाहिए अमेरिका हमलों के खत्रों में चीनी परसासन हुआ सतर को अमेरिका ने तना तनी को बढ़ते देख चाहिना ने अपने परमाणो हत्यारों की खेप बढ़ाने का फैसला कर लिया अगबार में प्रकाशित रिपोर्ट्स के अंसार चीन के पश्मी छेत में सेटलाइट इमेजों से पता चला है कि चाइना की लंबी दूरी की डी एफ 41 मिसाइलों पर काम जारी है इन पर वर्ज 2020 में तेजी से काम सुरू किया गया था और इसी तरीके की मिसाइलों में परमाणो आयोध डाले जाएंगे और ये मिसाइलें अमेरिका तक वार कर सकती है हाल ही में ली गई से टलाइट इमेट से पता चला है कि चीन उत्री पश्मी सहर यूमोन के पास एक ग्रेगिस्तान में इंटरलाकिंग बैलेस्टिक मिसाइलों के लिए सौछ से अधिक नए साइलों का निर्मार कर रहा है हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं सहवाज सरीफ सुबा आड़ बे के पीएम आफिस पहुँच गए जबकि करमचारी दस बजे ही पहुचते हैं सहवाज सरीफ के आड़ बजे ही पीएम आफिस पहुचने से करमचारीों में हरकम मच गया है अगली अपडेट लेते हैं मलसी चुनाव में वतरपरदेश मिधान सभाव परिधान परिशत के अस्थानी एची प्रादिकरन शेतरों के 27 सीटों के लिए दिवार्शिक चिनौ में भारते जनाता पार्टी अब तक कई सीटे जीत चुकी हैं और ज्यादातर सीटों पर उनके प्रत्शशी जीत कि हैं आपको बता दे 36 में से 33 सीटों पर बीजेपी प्रचंड जीत की है जबकी 3 सीटों में से 2 सीट निर्दली है जबकी एक सीट जो है वो जनसता दल के खाते में गई है जो की राजा भहिया इस पार्टी के मुखिया है ये बड़ी खबर निकल के आ रही है दोस्तों, इस बीच मुक्रमंत्री योगी आरितनात का बयान आया है, उन्होंने का एक बाज, उत्रप्रदेश के स्थानी अपराधिकर विधान परिशत चुनाओं में भाजबा की प्रचंड विजय ने पुना स्पष्ट कर दिया है, कि आदर निया प्रदान मंत्री जी के कुसल मारक दरसन एम नेतरतों में प्रदेश की जनता राष्टबाद विकास एम सुसासन के साथ खड़ी है, ये चीजे जो हैं उन्होंने बड़ी बाते कहीं हुई है, हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं, आपको बता दें, बिक ब् आफगानिस्तान के राजदूत को बुलाकर खरी खोटी सुनाए, नियुजे जिन्सी राइटर्स ने इरानी सरकारी टीवी के हवाले से बताया है कि अफगानिस्तान में प्रदर्सन कारियों द्वारा काबूल और हैरात में इरानी राजनाएक मिस्कनों पर पत्थर फेके गए हैं आपको बसा देए बड़ी ख़वर इरान और तालिबान के बीच चक्रहार जारी है एक और अपडेट लेते हैं दोस्तों भरी सभाव में नितीज कुमार के करीब जा फोड़ा पठा का बम आरोपे गिरफ्तार दरसल दोस्तों वहार में वकुमंतरी नितीज कुमार रूस को 19.000 से जादा सैनको का हुआ नुकसान जी हां दरसल आपको बता दे बड़ी ख़बर निकल के आई है रश्या और यूकरेन के युद के बीच 50 दिन होने को चले हैं इस बीच रूस ने यूकरेन ने नयदावा किया है जिनमें 20.000 करीब 19.600 सैनक जो है वो मारे गये ह 175 प्लेन को तबाह कर दिया गया है 140 हेलिकॉप्टर्स को तबाह कर दिया गया है 732 टैंक को मार गिराए गये है 349 आर्ट्रिल्री गन को गिराए गया है जबकि 1946 आर्म परसनल कैरियर्स को गिराए गया है इसके साथ ही 111 MLRS को गिराए गया है 7 बोर्ट्स डूबो दिया गये ह 146 वहेकल को तवा कर दिया गया है 76 फिल टैंक को तवा कर दिया गया है 124 UAV को तवा कर दिया गया है जो ड्रोन थे यूवी ड्रोन और 63 एंटी एर काट वारफेर को जबकि 25 एसपसल एक्कुपमेंट को मार गिरा गया है तो ये एक बड़ी खबर निकल के आ रही है, रश्या को भारी भर कम नुकसान का दावाई उक्रेन कर रहा है एक और अपडेट लेते हैं, दोस्तो आपको बता दें, बड़ी खबर निकल के आ रही है, जहां पर अमेरिका में हुए हमले में कुछ भारती भी हैं सामल जी हाँ FBI ने लोगों से मागी हमलावरों की जानकारी दरसल अमेरिका में जिस तरीके से हमला हुआ वो काफी जादा बड़ा था इस दमाके में न्यूयर्क में हाइलर्ट जारी कर दिया है यानि पूरे अमेरिका में बाइडन ने सभी कारिक्रम को रद्द कर दिये मेट्रो स्टेशन पर विस्वोट टक भी मिले सभी स्टेशनों और सब्वे पर पुलिस की तैनाती कर दिये गई वन न्यूयर्क में एक संदिक्द को हिरासत में भी ली गए गये जोबाइडन ने हमले की जांकारी दी और निकाय की हमला और हमलावरों की तलास जारी है उधर FBI ने भी लोगों को से हमलावरों की जानकारी लेने को कहा है अमेरिकी समय के मताबिक सुभा साड़े आठ बजे यह आतर्क की हमला हुआ था इनमें कुछ भारतियों के भी मारे जाने की खबर निकल के आ रही है हलाकि अभी तक जानकारी जुटाई जा रही है कि इसमें कौन कौन लोग मारे गए हैं हम चलते हैं को और अपडेट लेते हैं बड़ी खबर निकल के आ रही है ऐसी खबर है कि रूस ने फिल्लेंड से लगने वाली एपनी सीमा पर सेन नतियारों की तैनाती बढ़ा दी यूकरिन युद्ध के बीच अब दो और देसों पर रूस के हमले का डर बढ़ गया है इसी खबर है कि रूस ने फिल्लेंड में लगने वाली सीमा पर सेन हथियारों की तैनाती बढ़ा दी इसके पीछे की वज़ा कहा जा रहा है कि फिल्लेंड और स्वीडन यानि नेटो अमेरिकी नेतर तबाला संक्थन गरबंदन सामिल होने पे बिचार कर रहा है इसलिए रूस ने ये कदम उठाया है उसने जो भारी हथियार तैनात किये गए हैं उनमें मिसाल सिस्टम भी सामिल है रूस ने अपने पडोसी देश को धंकी दिये जाने के कुछ घंटे बाद ही मिसाल सिस्टम और रन हथियार फिल्लेंड की तरफ जाते देखा गया हम चलते हैं एक और अपडेट लेते हैं बड़ी खबर निकल के आ रही एक और आपको बता दे दोस्तों जहां ये हमने आपको बताया है इस बीच भारत में जानलेवा हुआ हवा जी हां बड़े सहरों में वाय प्रोडूसर्ण के चलते कम उमर में ही लाखों लोगों की मौ हमले तेजी से बढ़ रहे हैं और पिछले कुछ सालों में ये संख्या लगबगी एक लाख तक रही है युनिश्टी या बर्गिंबम और युनिश्टी कॉलेज लंदन में अनुसंधान करताओं के नेतरत में हुए अध्यन का प्रकासन पिछले सब्ता साइंस एडवांसर में किया गया है इसमें निसकर्स निकला है कि तेजी से बढ़ते उश्ट कटबंधी सेरों में 14 साल में करीब 1,80,000 लोगों की मौत हुई है और जिन्हें बचाय जा सकता था दक्षडी एसिया के सेरों में वाय प्रदूसर के प्रकोप में कम आयू की लोगों की मृत्यू के बढ़ने के परविटी देखी गई है तो ये एक बड़ी खबर निकल के आई है फिलाल दोस्तों एक और अपडेट लेते हैं ताइवान पर हमले की प्लानिंग कर रहा चाइना अमेरिका बोला राश्पती संग राश्पती साइं इन वेन के साथ मिलकर सीजिंपिंग को दें जवाब जड़सल रूस और यूक्रेन के बीच अब चीन और ताइवान में भी युद्ध की सुगार तेज हो गई है का जा रहा है कि चीन जल्दी ताइवान पर हमला कर सकता है जानकारी के मताबिक चाइना ने ताइवान पर हमले की पूरी प्लानिंग कर ली है दोनों दे पूरा सायोग करेगा और हर संभव मदद भी देगा तो बड़ी खबरों में इतना है लेकिन अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें शेयर करें पल पल के अबडेट के चैनल को सब्सक्राइब करना ना फोले इस वीडियो मतना ही